नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका उत्तराखंड एग्जाम क्रैकर में। दोस्तों आज हम Uttarakhand PCS 2016 का जो प्री का एग्जाम हुआ था उसे सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। पहला क्वेश्चन है, जेम्स एंड्रयूज रैमजे भारत के किस गवर्नर जनरल का वास्तविक नाम था? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका लॉर्ड डलहौजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो राइट आंसर है लॉर्ड कैनिंग। देखिए दोस्तों, पहला और दूसरा क्वेश्चन गवर्नर जनरल से आ गया। तो Uttarakhand PCS के लिए आपको गवर्नर जनरल पढ़ के जाना आवश्यक है, क्योंकि यहाँ से हर बार एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। 2012 का जो पीसीएस प्री हुआ था उसमें भी इससे एक क्वेश्चन आया था, एक या दो क्वेश्चन आए थे। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना कब हुई थी? तो राइट आंसर है 1928 में। नेक्स्ट, निम्न में कौन काकोरी कांड से संबंधित नहीं था? तो सूर्य सेन का संबंध काकोरी कांड से संबंध नहीं है। उत्तराखंड की प्राचीन प्रजाति नहीं है, उत्तराखंड की प्राचीन प्रजाति नहीं है खासी। अगला क्वेश्चन है, खुड़बुड़ा का युद्ध कब हुआ था? तो खुड़बुड़ा का युद्ध हुआ था 1804 में। 1946 में पर्वतीय क्षेत्र के लिए अलग प्रशासनिक भाग बनाने की मांग किसने की थी? तो ये मांग की थी बद्रीदत्त पांडे ने। बी डी पांडे इसका राइट आंसर हो जाएगा। संगोली की संधि कब हुई थी? तो संगोली की संधि हुई थी 1815 में। चमोली के रैणी गांव में किसके नेतृत्व में वन कटाई के विरोध में आंदोलन चलाया गया था? तो ये आंदोलन चलाया गया था गौरी देवी, गौरा देवी के नेतृत्व में। अगला क्वेश्चन है, परमार वंश का संस्थापक कौन था? तो परमार वंश का संस्थापक था कनक पाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा प्राचीन वलित पर्वत नहीं है? तो एंडीज इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में कौन एक मूल स्थल स्वरूप है? तो ज्वालामुखी शंकु क्या है? मूल स्थल रूप है। सर्वाधिक तटीय अपरदन किसके कारण होता है? तो सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है सुनामी लहरों के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? तो वायुमंडल की जो सबसे निचली परत होती है ये होती है क्षोभ मंडल। पृथ्वी की भूमध्य रेखीय परिधि कितनी है? तो इसकी जो परिधि होती है लगभग चालीस हजार किलोमीटर होती है। निम्न महासागरीय धाराओं में कौन सी प्रशांत महासागर से संबंधित नहीं है? तो कनारी की जो धारा है इसका संबंध प्रशांत महासागर से नहीं है। नेक्स्ट है, साप्टा का गठन किस वर्ष हुआ था? तो साप्टा का गठन हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा एक समय की प्राकृतिक इकाई नहीं है? तो मानक समय समय की प्राकृतिक इकाई नहीं है।
बादल परिणाम है तो बादल परिणाम है संघनन के। नेक्स्ट देखते हैं, कौन सा युग्म गलत है? डोडीताल उत्तरकाशी बिल्कुल सही है, बेनीताल चमोली में है, ये भी सही है, बासुकी ताल रुद्रप्रयाग में है, ये भी सही है, और जो देवरिया ताल है ये भी है रुद्रप्रयाग में, तो ये वाला गलत हो जाएगा, इसने टिहरी दिया है, तो देवरिया ताल कहाँ हो जाएगा? रुद्रप्रयाग में। खतलिंग ग्लेशियर कहाँ स्थित है? तो खतलिंग ग्लेशियर है टिहरी गढ़वाल में। पूर्वी धौली गंगा सहायक नदी है, तो पूर्वी धौली गंगा है काली की सहायक नदी। उत्तराखंड राज्य के किस राष्ट्रीय पार्क को 2016 में प्रोजेक्ट टाइगर परियोजना के अंतर्गत सम्मिलित किया गया? राजाजी नेशनल पार्क इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कलियासौड़ भूस्खलन क्षेत्र उत्तराखंड में कहाँ स्थित है? तो कलियासौड़ है श्रीनगर और रुद्रप्रयाग के बीच में। उत्तराखंड में किस वन्य जीव विहार की स्थिति पश्चिम से पूरब की ओर है? तो इसका राइट आंसर होगा केदारनाथ, नंदा देवी, बिनसर और अस्कोट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दोआब दिया गया और उससे संबंधित नदी दी गई, तो हमें इसका मिलान करना है। तो बिष्ट दोआब हो जाएगा ब्यास और सतलज, बारी दोआब हो जाएगा रावी और ब्यास, रचना दोआब हो जाएगा रावी और चिनाब, और चाज दोआब हो जाएगा चिनाब और झेलम। ये आपका हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में भारत में कौन जैव विविधता का एक संवेदनशील स्थान माना जाता है? तो इसका राइट आंसर है पश्चिमी घाट। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार निम्न में कौन सा उत्तरी बंगाल सहित उत्तर पूर्वी भारत का उपयुक्त वर्णन है? तो इसका राइट आंसर शुष्क सर्दी सहित आर्द्र उपोष्ण जलवायु। डी आंसर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नदियों का उद्गम क्षेत्र दिया गया, तो ब्रह्मगिरी की पहाड़ी से निकलती है कावेरी नदी, वेरीनाग से निकलती है झेलम, महाबलेश्वर से निकलती है कृष्णा और छोटा नागपुर के पठार से निकलती है स्वर्ण रेखा नदी। तो ये राइट आंसर हो जाएगा इसका। प्रायद्वीपीय भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी है गोदावरी। भारत में सर्वाधिक सिंचाई विस्तार वाला राज्य है, तो इसका राइट आंसर है पंजाब, इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय उपग्रह श्रृंखला जो दूरसंचार तंत्र के लिए उपयोग में लाई जाती है वह है, तो इसका राइट आंसर है इनसेट। दक्षिण गंगोत्री क्या है? दक्षिण गंगोत्री है अंटार्कटिका में भारतीय शोध संस्थान। तमिलनाडु का समुद्र तट क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है कोरोमंडल तट। कौन सा राज्य समूह भाखड़ा नांगल परियोजना से जल प्राप्त करता है? तो इसका राइट आंसर है हरियाणा, पंजाब और राजस्थान।
भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राज्य के राज्यपाल के द्वारा मुख्यमंत्री को नियुक्ति नियुक्त किया जाता है? तो आर्टिकल 164 इसका राइट आंसर है। Uttarakhand में लोकसभा के कितने सदस्य निर्वाचित होते हैं? पाँच सदस्य। Uttarakhand की विधानसभा में मनोनीत सदस्य कितने हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा एक। एक सदस्य होता है इसमें एंग्लो इंडियन। लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक अकादमी कहाँ है? तो राइट आंसर हो जाएगा मसूरी में है लाल बहादुर शास्त्री अकादमी। Uttarakhand लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसके प्रथम अध्यक्ष थे एन पी नवानी। ये ए पी नवानी दिया है, ये गलत है, एन पी नवानी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से Uttarakhand की महिला राज्यपाल कौन थी? तो मार्गरेट आल्वा इसका राइट आंसर है। भारतीय संघवाद में विविधताओं में एकता को प्रोन्नत करने हेतु निम्न में किन संस्थानों को आवश्यक माना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर है। भारत संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त है? तो किस आर्टिकल के अंतर्गत है? 370, लेकिन अब ये हट चुका है। संविधान के किन अनुच्छेदों के अनुसार ओबीसी को आरक्षण के प्रावधान किए गए हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका अनुच्छेद 15 और अनुच्छेद 16। भारतीय गणराज्य के संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति की प्राण एवं दैहिकता स्वतंत्रता के संरक्षण से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 21। दोस्तों आपने देखा होगा अभी तक हमने तीन आर्टिकल पढ़ लिए हैं, तीन आर्टिकल आपको देखने को मिल, मिले हैं पॉलिटी से इस एग्जाम Uttarakhand PCS में तीन क्वेश्चन आए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा पृथक अनुसूचित जात जनजाति आयोग का गठन किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 338 को। संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रजातंत्रीकरण की मांग का संबंध मुख्यतः है, इसका संबंध है सुरक्षा परिषद से। भारत में सार्क सम्मेलन सर्वप्रथम किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1986 में। अगला देखते हैं, उन्नीस सौ सत्तानवे में विश्व पर्यावरण सम्मेलन आयोजित किया गया था क्योटो में। नेक्स्ट देखते हैं, भारत के परमाणु सिद्धांत में सम्मिलित है पहल न करना, एक तरफा प्रतिबंध, न्यूनतम विश्वसनीय निवारण और डी है उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका डी। सन 2001 में ब्रिक शब्द को किसने गढ़ा था? तो इसका राइट आंसर है जिम ओ नील।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसके शासनकाल में भारत में उदारीकरण के प्रथम चरण को आरंभ किया गया? तो इसका राइट आंसर है पीवी नरसिम्हा राव। उस टाइम मनमोहन सिंह क्या थे? वित्त मंत्री थे। वर्ष 2016 में वर्ष 2016 में निम्न में से किसको राष्ट्रीय दल की मान्यता दी गई? तो इसका हो जाएगा टीएमसी, तृणमूल कांग्रेस। निम्न में किस विद्वान ने स्वतंत्रता के प्रारंभिक वर्षों की भारत की दलीय व्यवस्था का एक दलीय प्रभुत्व वाली व्यवस्था के रूप में वर्णन किया है? तो राइट आंसर है रजनी कोठारी। निम्न में कौन भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है? तो राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है भारत का निर्वाचन आयोग। निम्न में से किस समिति आयोग ने न्याय पंचायतों के गठन की सिफारिश की है? तो राइट आंसर है अशोक मेहता समिति ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंचायत राज व्यवस्था का निम्न में से किसमें उल्लेख है? तो पंचायती राज है राज्य सूची का विषय। अगला क्वेश्चन है, निम्न कार्यों में से कौन सा कार्य स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है? तो राइट आंसर होगा इसका लोक व्यवस्था का अनुरक्षण। निम्नलिखित अनुच्छेदों में कौन सा अनुच्छेद पंचायतों में अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण प्रदान करता है? तो राइट आंसर है 243 डी। सेवा के अधिकार की अवधारणा सर्वप्रथम कहाँ आरंभ हुई थी? राइट आंसर है स्विट्जरलैंड में। Uttarakhand राज्य के वर्ष 2016-17 के बजट में निम्न मदों में से किसको अधिक धनराशि आवंटित की गई थी? स्कूली शिक्षा इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको पिछला वाला करंट इतना ज़्यादा फोकस नहीं करना है, अगर करंट आया है तो आप करंट को स्किप कर सकते हो। Uttarakhand राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है तो इसका राइट आंसर है टिहरी। Uttarakhand का हरेला पर्व संबंधित है पौधरोपण से। Uttarakhand का कौन सा एयरपोर्ट सर्वाधिक संचालन में है? जॉली ग्रांट एयरपोर्ट सर्वाधिक संचालन में है। वर्ष 2015 में निम्न तीर्थ स्थानों में से किस तीर्थ स्थान पर सबसे अधिक पर्यटक आए थे? बद्रीनाथ में आए थे। 2011 की जनगणना के अनुसार Uttarakhand में निम्न में से किस जिले की जनसंख्या सबसे कम है? तो सबसे कम है रुद्रप्रयाग की। निम्न देशों में से कौन सा देश भारत के विदेशी व्यापार में सबसे बड़ा साझेदार है? यह है चीन। अभी प्रेजेंट में भी चीन सबसे बड़ा भागीदार है। राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना भारत के किस भारत में किस वर्ष प्रारंभ हुई थी? तो कृषि बीमा योजना स्टार्ट हुई थी उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार में।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में न्यूनतम लिंगानुपात है? तो सबसे कम लिंगानुपात है हरियाणा में। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना की समस्याओं में से एक है, तो इसका राइट आंसर होगा गैर मौद्रीकृत उपभोग। भारत में कृषि के लिए पुनर्वित्त प्रदान करने वाला सर्वोच्च बैंक है, तो इसका राइट आंसर है नाबार्ड। चौदहवें वित्त आयोग के अनुसार शुद्ध केंद्रीय कर आय में राज्यों को आवंटित होने वाले मात्रा का प्रतिशत है, तो ये है 42%। नेक्स्ट देखते हैं, भारत में कौन सा क्षेत्र सबसे अधिक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश इक्विटी प्रवाह को आकर्षित करता है? तो ये है सर्विस सेक्टर, सेवा क्षेत्र। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन है? तो उर्जित पटेल उस टाइम के, अभी कौन है? शक्तिकांत दास। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मानव विकास सूचकांक निम्न में से किसका संयुक्त सूचकांक है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जीवन प्रत्याशा, शैक्षणिक उपलब्धि एवं प्रति व्यक्ति आय। भारत में सीमांत जोत का आकार है, तो भारत में सीमांत जोत का आकार है एक हेक्टेयर से कम। ब्रिक्स संघ किस वर्ष ब्रिक्स में परिवर्तित हुआ? तो राइट आंसर हो जाएगा 2010 में। वाणिज्यिक सेवाओं के निर्यात में भारत का विश्व में वर्ष 2014 में क्या स्थान था? तो ये था आठवां। ओपेक का निम्न में से किस पर विशेष बल है? पेट्रोलियम का उत्पादन, पेट्रोलियम की कीमतों पर नियंत्रण। तो इसका आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों सही। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वैश्वीकरण में सम्मिलित नहीं है, तो वैश्वीकरण में सम्मिलित नहीं है सार्वजनिक क्षेत्र की इक्विटी का विनिवेश। वर्ल्ड बैंक में कितने सदस्य देश हैं? तो इसका आंसर है 189। निम्न में कौन एक वैश्विक स्पर्धात्मक सूचकांक रिपोर्ट प्रकाशित करता है? तो इसका राइट आंसर है विश्व आर्थिक फोरम। सार्क सदस्य देशों को प्रशिक्षण देने हेतु भारतीय अनाज भंडारण प्रबंध एवं अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये है हापुड़ में। Prevention of money laundering act Bharat में कब से प्रभावी हुआ? तो ये हुआ 2005 से। ट्रिम्स का पूरा नाम trade related investment measures. Gene है, जीन क्या है? डीएनए का एक भाग होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, थैलीसीमिया एक आनुवांशिक रोग है जिससे प्रभावित होता है, तो इसका राइट आंसर है रक्त। निम्न में से किसने नैनो टेक्नोलॉजी शब्द का प्रयोग किया और कब? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नोरियो तानिगुची। Uttarakhand पशुधन विकास बोर्ड का प्रशिक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? तो यह है देहरादून में। निम्न समुच्चय में कौन सी गैसें ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए महत्वपूर्ण है? तो ये राइट आंसर होगा carbon dioxide, methane, nitrous oxide और जलवाष्प।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निकिल कैडमियम बैटरी का प्रयोग होता है, तो ये होता है कैलकुलेटर, कार्डलेस इलेक्ट्रॉनिक उपकरण में, ट्रांजिस्टर में, और राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी, इसका यूज होता है सभी में। कौन सा कथन नाभिकीय विखंडन से संबंधित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, तारों में ऊर्जा उत्पन्न करना। अब आप जानते हो तारा भी, सूर्य भी क्या होता है? सूर्य भी एक तारा है, और सूर्य में कौन सी प्रक्रिया होती है? इसमें होती है नाभिकीय संलयन की। सेल्यूलोज एवं स्टार्च दोनों में होते हैं, तो इसमें होते हैं प्लस माइनस ग्लूकोज। निम्न में कौन सी यांत्रिक तरंग है? तो यांत्रिक तरंग है ध्वनि तरंग। ताप बढ़ने के साथ द्रव की श्यानता घट जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक नैनोमीटर बराबर होता है, तो ये होता है टेन की पावर माइनस नाइन मीटर के बराबर। एक भूस्थिर उपग्रह का परिभ्रमण काल होता है, तो ये होता है चौबीस घंटे का। टेफ्लॉन सामान्य नाम है पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन का। निम्न में कौन सा जोड़ा तांबे के मिश्र धातुओं का है? तो ये है पीतल और कांसे का। एक अर्धचालक में विद्युत चालन होता है, ये होता है इलेक्ट्रॉन्स एवं होल्स दोनों के द्वारा। रेड डाटा बुक का प्रकाशन किसके द्वारा किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है आईयूसीएन के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Uttarakhand में बांज बुरांस के पौधे हैं, तो इसका राइट आंसर है शीतोष्ण वनों की विशेषता। राष्ट्रीय उद्यानों में आनुवांशिक विविधता का रखरखाव किया जाता है, तो ये किया जाता है इन सीटू संरक्षण के द्वारा। भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान जिम कार्बेट है। समानांतर फसल का एक उदाहरण है, यह है गेहूं और सरसों। निम्न में कौन एक ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो यूनिक्स क्या है? Operating system. निम्न में कौन सीपीयू तथा मुख्य स्मृति के बीच अत्यधिक तेज छोटी आकार की स्मृति होती है? तो ये होती है कैश मेमोरी। टेलीविजन ट्रांसमिशन निम्न में किसका उदाहरण है? तो यह है सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन का। प्रोटोकॉलों का वह समूह जो सभी ट्रांसमिशन एक्सचेंज को इंटरनेट में एक ओर से दूसरी ओर भेजने को परिभाषित करता है, क्या कहलाता है? तो ये क्या कहलाता है? टीसीपी आईपी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में कौन सी सर्विस लेयर क्लाउड कंप्यूटिंग में अलग से उपलब्ध नहीं होती? तो ये राइट आंसर हो जाएगा इसका hardware as a service. Tehri रियासत का भारतीय संघ में विलय कब हुआ था? तो टिहरी रियासत का विलय हुआ था एक अगस्त उन्नीस सौ उनपचास को। महाभारत में कुणिंद नरेश किस नाम से जाने जाते थे? तो ये जाने जाते थे सर्वश्रेष्ठ। उत्तरकाशी का ऐतिहासिक नाम बाड़ाहाट है। किंगरी बिंगरी नीति माना क्या है? तो ये दर्रे हैं। चिराग सेन का संबंध बैडमिंटन से।
मौन मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो ये किया जाता है पाली पछाऊं जौनसार रवाई क्षेत्र में। टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी श्रीदेव सुमन ने। भारत के किस राज्य में न्यूट्रिनो वेधशाला स्थापित की जा रही है? तो ये तमिलनाडु में उस टाइम स्थापित की जा रही थी। रियो पैरा, पैरालंपिक में दीपा मलिक ने किस प्रतियोगिता में रजत पदक जीता था? गोला फेंक में। दोस्तों, अभी ओलंपिक और रियो ओलंपिक चल रहे हैं और ओलंपिक खेल हो गए हैं, तो आपको Uttarakhand PCS के लिए ओलंपिक और रियो ओलंपिक कंप्लीट करके जाना है। यहाँ से आपको दो तीन क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। नासा का अंतरिक्ष यान कैसिनी किस ग्रह के मिशन पर है? तो ये है शनि के मिशन पर। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने किस वर्ष में न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए कॉलेजियम व्यवस्था को अपनाया था? ये अपनाया था उन्नीस सौ तिरानवे में। किस देश में दुनिया का सबसे लंबा बुलेट ट्रेन का जाल है? तो राइट आंसर है चाइना में। किस भारतीय मूल के चिकित्सक को अमेरिका के राष्ट्रीय मानविकी पदक 2015 से सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर था अब्राहम वर्गीज। किस भारतीय सैनिक अर्धसैनिक बल को पहला महिला बटालियन गठित करने का गौरव प्राप्त है? तो इसका आंसर है सीआरपीएफ। कैलाश पवित्र लैंडस्केप संरक्षण तथा विकास पहल किन तीन देशों के मध्य सहयोग है? तो यह है भारत, चीन और नेपाल के मध्य। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस निजी क्षेत्र के बैंक ने भारत में पहली बार सॉफ्टवेयर रोबोटिक्स का उपयोग किया? इसका राइट आंसर है आईसीआईसीआई। वह वित्तीय साधन जिसके माध्यम से भारतीय कंपनियाँ विदेशी बाजारों में रुपए में धन जुटा सकती हैं, क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है मसाला बॉन्ड। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन द्वारा समुद्र में असाधारण बहादुरी के लिए पुरस्कार प्राप्त करने वाली विश्व की पहली महिला कौन है? तो ये है राधिका मेनन। ये आपको पिछली बार का जो करंट अफेयर है इसको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। 2017 में गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि कौन होंगे? तो उस टाइम थे, लेकिन दोस्तों हम इस बार का पढ़ेंगे तो इस बार गणतंत्र दिवस में एक भी मुख्य अतिथि नहीं आया है। 2021 में जो गणतंत्र दिवस हुआ था उसमें मुख्य अतिथि कौन था, अगर ऐसा एग्जाम में आएगा तो इस बार मुख्य अतिथि, अतिथि कोई नहीं था। और ऐसा चार बार हो चुका है भारत में कि जब गणतंत्र दिवस पर कोई भी चीफ गेस्ट ना आया हो, तो इस क्वेश्चन को आप याद कर लेना। बथुकम किस राज्य का पर्व है? तो यह है तेलंगाना का पर्व। एस अगेंस्ट ऑड्स आत्मकथा है, तो ये आत्मकथा है सानिया मिर्जा की। वर्ष 2014 में किसे प्राच्य भाषा का दर्जा दिया गया? तो ये दिया गया था ओडिया को। किस वर्ष भारत प्रतिष्ठित जी ट्वेंटी फोरम की अध्यक्षता करेगा? तो ये उस टाइम का करंट अफेयर है, लेकिन 2023 में भारत इसकी मेजबानी करेगा, तो आप इसको याद कर लेना, ये करंट में पूछा जा सकता है। अब ये पिछला है तो इसे याद करने की ज़रूरत नहीं है, तो ये तो एग्जाम में आएगा नहीं, लेकिन जो एग्जाम में आएगा हम उसे याद करेंगे। तो भारत अब किससे करेगा मेजबानी? 2023 में।
ब्रिक्स शब्द की रचना करने वाले ब्रिटेन के विद्वान जिम ओ नील निम्न में किस विषय से संबंधित है? तो ये संबंधित है अर्थशास्त्र से। किस भारतीय वैज्ञानिक को न केवल नोबेल पुरस्कार बल्कि भारत रत्न भी प्राप्त है? तो ये है सी वी रमन को। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वैदिक देवमंडल में निम्न में कौन देवता युद्ध का देवता माना जाता है? तो राइट आंसर है इंद्र। मगध में नंदवंश का संस्थापक कौन था? तो राइट है महापद्मनंद। यूनानी लेखक जस्टिन द्वारा किसे सेंड्रोकोट्स कहा गया? चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकोट्स कहा गया है। निम्न स्थानों में कौन सा स्थान पूर्व मध्यकाल में शिक्षा का केंद्र नहीं था? तो नालंदा, विक्रमशिला और तक्षशिला शिक्षा के केंद्र थे, तो इसका आंसर हो जाएगा उदंतपुर। न्याय दर्शन के संस्थापक कौन थे? तो न्याय दर्शन के संस्थापक थे गौतम। घोड़े के नाल के आकार की मेहराब सर्वप्रथम प्रयोग में लाई गई थी, तो ये लाई गई थी अलाई दरवाजा में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में कौन से सूफी संत महबूब इलाही के नाम से जाने जाते हैं? तो ये जाने जाते हैं शेख निजामुद्दीन औलिया। सुल्तान जिसने बढ़ाकर भू राजस्व का उपज का 50 परसेंट कर दिया वह कौन था? सुल्तान जिसने बढ़ाकर भू राजस्व उपज का 50 परसेंट कर दिया वह कौन था? तो वह था मोहम्मद बिन तुगलक। निम्न इमारतों में से किसे शान फतेहपुर कहा जाता है? तो ये कहा जाता है बुलंद दरवाजा। तबकात अकबरी किसने लिखी थी? तो ये लिखी थी निजामुद्दीन अहमद ने। किस सिख गुरु के द्वारा सिखों का खालसा में रूपांतरण किया गया? तो इसका राइट आंसर है गुरु गोविंद सिंह। निम्न में कौन नीला जल योजना ब्लू वाटर पॉलिसी से संबंधित है? तो ब्लू वाटर पॉलिसी अपनाई थी अल्मीडा ने। उस फ्रांसीसी सेनापति का नाम बताइए जो 1760 के वाड़ीबास युद्ध में पराजित हुआ था। तो ये हुआ था काउंट लाली। ब्रिटिश संसद के किस अधिनियम ने भारत में व्यापार पर ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1813 का चार्टर एक्ट। दक्षिण भारत में सिंचाई व्यवस्था का अग्रदूत किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है सर आर्थर कॉटन को। तो ये सारे क्वेश्चन दोस्तों हमने सॉल्व कर लिए हैं, तो आप इनको एक बार रिवाइज कर लो और इसके बाद हम एक प्लानिंग बनाएंगे कि किस किस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं, तो कौन कौन से टॉपिक Uttarakhand PCS के लिए पढ़ने चाहिए। पढ़ना तो आपको सारा ही है, लेकिन पचास साठ टॉपिक ऐसे होंगे जिसमें चालीस पैंतालीस नंबर आपको देखने को मिल सकते हैं। ठीक है दोस्तों।